अगर पत्नी ना मिलती तो कभी यकीन नहीं होता कि अजनबी लोग भी अपनों से ज्यादा प्यारे हो सकते हैं। लोग कहते हैं हाथों की लकीरें अधूरी हो तो किस्मत में पत्नी नहीं होती, लेकिन कहा यह भी जाता है कि हाथों में पत्नी का हाथ हो तो लकीरों की भी जरूरत नहीं पड़ती। नमस्कार, मैं हूं mohit kamal shrimali और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और करवा चौथ के मुहूर्त और सावधानियों के इस विशेष एपिसोड में। इस एपिसोड में मैं आपको चंद्रमा को जल देते समय कौन सा मंत्र बोलना चाहिए यह बताने वाला हूं। पति की लंबी आयु का विशेष मंत्र यह भी बतलाने वाला हूं। करवा चौथ का व्रत किस समय रखा जाएगा यह भी बताऊंगा। तो ऐसे समय में एक खास उपाय, ऐसे उपाय जिससे कि दूर जाता या फिर प्यार में जब दरार आती है, परेशानियां बढ़ती हैं, उस समय अगर ये उपाय किया जाए तो वापस रिश्तों में मिठास भर जाती है। करवा चौथ का व्रत जो है वो कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। यह व्रत सुहागिन स्त्रियां अपने पति की लंबी आयु के लिए करती हैं और इसे चतुर्थी तिथि के आरंभ होने से लेकर के चंद्र उदय तक किया जाता है। इस व्रत में शिव परिवार सहित चंद्र देवता की भी पूजा होती है और कुछ नियम है, कानून है जिनका पालन करना इस समय सबसे ज्यादा जरूरी है। कहीं सरगी खाने का रिवाज है तो कहीं नहीं है, और ऐसे में अपने घर अनुसार जो परंपराएं हैं उसका इस समय आपको पालन करना जरूरी है। सरगी क्यों दी जाती है, शुरुआत में क्यों दी जाती है? ताकि दिन भर ऊर्जा आप में बनी रहे। इस व्रत में महिलाएं पूरा श्रृंगार करती हैं, सज धजती हैं, पार्लर्स में जाकर के तैयार होकर आती हैं, ताकि जब इस व्रत का समापन हो, पारण करें, तब अपने पति के सामने एक छवि वापस वो वाली रख सके जो शादी के समय थी, जो खूबसूरती थी, जो प्यार था, वो वापस ला सके। अब इस व्रत में मिट्टी के करवे लिए जाते हैं और उनसे पूजा की जाती है और इसके अलावा करवा चौथ माता की कथा सुनना भी बहुत जरूरी बताया जाता है। करवा चौथ की पूजा में भगवान शिव, गणेश जी, माता पार्वती जी और कार्तिकेय जी सहित नंदी जी की और चंद्रमा की भी पूजा की जाती है। तो अब समय क्या है इस पूजा का? चतुर्थी तिथि आरंभ वैसे 31 अक्टूबर से हो रही है रात के नौ बज के इकतीस मिनट से, और 1 नवंबर 2023 की रात्रि नौ बजकर के उन्नीस मिनट तक रहेगी। तो सूर्योदय तिथि के अनुसार यहां पर 1 नवंबर को करवा चौथ मनाई जाएगी। सर्वार्थ सिद्धि योग और शिव योग का इसमें आपको साथ मिलने वाला है, जो इस करवा चौथ को और भी ज्यादा बेहतर बनाता है और ज्यादा शुभ फल प्रदान करने वाला बनाता है। तो सर्वार्थ सिद्धि योग जो है वो छह बज के तैंतीस मिनट से 2 नवंबर को सुबह चार बज के छत्तीस मिनट तक रहेगा और 1 नवंबर को शिव योग जो है वो 1 नवंबर की दोपहर दो बज के सात मिनट से शुरू होगा और पूरे दिन रहेगा।
अब आप जो व्रत रखेंगे उसके लिए ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इस समय व्रत के लिए बहुत जरूरी है। व्रत जो आप रखेंगे वो 1 नवंबर को सुबह छह बज के तैंतीस मिनट से शुरुआत करेंगे और रात की आठ बज के पंद्रह मिनट तक व्रत रहेगा। आठ बज के पंद्रह मिनट को समय ये जो बता रहा हूं ये चंद्रोदय के कारण है। ये मेरे शहर के अनुसार जो चंद्रोदय का समय है वो है, आपके शहर के अनुसार कुछ मिनट आगे पीछे हो सकता है। तो चंद्र दर्शन के बाद में ही व्रत खोला जाता है, इसका ध्यान रखिएगा। अब करवा चौथ पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है? तो 1 नवंबर 2023 यानी कि दिन बुधवार को शाम के समय पांच बज के छत्तीस मिनट से छह बज के चौपन मिनट तक यह पूजा का शुभ मुहूर्त है। चंद्र उदय आठ बज के पंद्रह मिनट या आठ बज के दस मिनट के लगभग होगा, तो ऐसे में आपके शहर के अनुसार यह समय आपको देखना जरूरी है। इस व्रत को चंद्रमा के आने तक रखा जाता है और चंद्रमा दिखाई देने के बाद में ही उनकी पूजा कर अर्घ्य दिया जाता है। और जल अर्पण के दौरान जो मंत्र है वो आपको बता रहा हूं, इसका उच्चारण जरूर कीजिएगा। मंत्र है सौम्य रूप महाभाग्य मंत्र राज द्विजोतम मम पूर्वकृतम पापम औषधीश शमस्व में। इसका मतलब क्या है? मन को शीतलता पहुंचाने वाले सौम्य स्वभाव वाले ब्राह्मणों में श्रेष्ठ सभी मंत्र और औषधियों के स्वामी चंद्रदेव मेरे द्वारा पूर्व के जन्मों में किए गए पापों को क्षमा करें, मेरे परिवार को सुख शांति प्रदान करें, पति की दीर्घ आयु की आशीर्वाद मुझे प्रदान करें। अब दूसरा मंत्र, ये खास तौर पे जो मैं आपको बता रहा हूं ये पति की दीर्घ आयु की कामना के लिए है और ये आपको जरूर याद रखना चाहिए है, या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्योंकि ये मंत्र उच्चारण करना जरूरी है। नमस्ते शिवाय शरवणाय सौभाग्यम संस्थिति शुभाम प्रवच्छ भक्ति युक्ता नाम नारी नाम हरवलभ्ये। हर जगह के अपने अपने रिवाज होते हैं, उस अनुसार व्रत भी रखे जाते हैं, हर परिवार के अलग अलग होते हैं। तो उसके बाद व्रत करने वाली अपने पति के हाथ से पानी पी करके व्रत खोलती हैं। वैसी समय चंद्रमा का दर्शन करके पति के हाथों से निवाला लेकर के पति के चरणों को स्पर्श करके आशीर्वाद लेती हैं। और आशीर्वाद क्या होता है? सौभाग्यवती भवः। चंद्रमा के सामने यह प्रक्रिया पूरी होने से चंद्रदेव का भी आशीर्वाद पति पत्नी की जोड़ी को मिलता है, जिससे दोनों के बीच में आपसी लगाव में वृद्धि होती है और पत्नी के द्वारा पति के लिए की गई दीर्घायु की कामना भी पूर्ण होती है और शिवजी का भी आशीर्वाद निरंतर बना रहता है, जिससे आपका जीवन सुखमय बने, पति की आयु लंबी हो।
अब आपको यहां पर खास तौर पे महिलाएं जो हैं उनको ये चीज बता रहा हूं कि अपनी राशि के अनुसार अगर इस समय में आप अगर कपड़े पहने, लहंगे या जो भी आप ड्रेसेस खरीदने वाले हैं या खरीद रहे हैं, तो इस रंग का इस्तेमाल जरूरी है, क्योंकि यह आपके राशि अनुसार है और राशि अनुसार रंग का इस्तेमाल आपके जीवन में खुशियों के रंग भर सकता है। सबसे पहले मेष राशि की महिलाएं, आपका स्वामी ग्रह मंगल है, तो ऐसे में लाल रंग या ऑरेंज रंग आप जरूर पहने। वृषभ राशि के लिए स्वामी शुक्र है, तो सुनहरा रंग, गोल्डन रंग, येलो रंग आप पहन सकते हैं। मिथुन राशि बुध ग्रह स्वामी है, तो हरा रंग का इस्तेमाल आज के दिन जरूर करें। कर्क राशि की महिलाओं के लिए स्वामी चंद्रमा है, लेकिन सफेद रंग पहनना तो आज के दिन शुभ नहीं माना जाता। सफेद हो, काला हो, डार्क ब्लू हो तो ये नहीं पहनते, पर पेस्टल कलर्स मॉडर्न जमाने के साथ में आप इस कलर का इस्तेमाल जरूर कर सकते हैं। सिंह राशि की महिलाएं, आपका स्वामी ग्रह यानी कि राशि अधिपति सूर्य है, अब ऐसे में लाल रंग हो, नारंगी हो, गोल्डन हो, इनका आप इस्तेमाल जरूर कर सकते हैं। कन्या के लिए स्वामी ग्रह बुध है, तो पीला या फिर हरा रंग आज के दिन जरूर इस्तेमाल करें। तुला राशि की महिलाएं गोल्डन रंग का इस्तेमाल करें, क्योंकि आपका स्वामी ग्रह शुक्र है। वृश्चिक राशि की महिलाएं स्वामी ग्रह मंगल होने के कारण लाल रंग के आज के दिन कपड़े पहने। धनु राशि की महिलाओं के लिए बृहस्पति देव राशि अधिपति हैं, जिसके कारण पीला या फिर गोल्डन रंग पहना जा सकता है। शनि ग्रह मकर एवं कुंभ राशि के स्वामी हैं, तो ऐसे में आप दोनों ही राशियां आसमानी रंग या फिर यह कहा जाए कि ब्लू के जो पेस्टल शेड्स होते हैं वो आप इस समय में पहन सकते हैं। मॉडर्न जमाने के साथ में मॉडर्न ड्रेसिंग इस समय में आपके ऊपर बहुत ही ज्यादा जचने वाली है। फिर बात आती है मीन राशि की, तो बृहस्पति देव आपके राशि स्वामी हैं, जिस कारण से पीला या फिर गोल्डन रंग का इस्तेमाल इस समय में आपके दाम्पत्य जीवन में मिठास और ज्यादा भरने वाला है। अब आपका परिचय कराता हूं उस विलक्षण उपाय से जो आपके दाम्पत्य जीवन में टकराव हो उसको मिटा सकता है। आपसी प्रेम और विश्वास को बढ़ाने या फिर बरकरार रखने के लिए आपको छोटा सा एक काम करना है। रेशमी कपड़े में 50 ग्राम पीली सरसों, 2 गोमती चक्र ये डाल करके एक छोटे से सफेद कागज पर अपने और अपने हस्बैंड दोनों का ही नाम अलग-अलग लिखें और इन दोनों ही कागजों को इस रेशमी कपड़े के साथ में बांध दीजिए। अब इस बात का ध्यान रखें, ये जो पोटली आपने बनाई है इसे कहीं ऐसी जगह रखें जहां किसी का भी ध्यान नहीं जाता, कोई साफ सफाई के लिए भी उस जगह पे हाथ नहीं डालता, किसी की नजर तक उस जगह पे नहीं जाती। ऐसी जगह पे इस पोटली को आप रख दीजिए जो वापस अगले साल करवा चौथ पर ही आप खोलेंगे। ऐसा करने से दाम्पत्य जीवन आपका बेहतर बनता है, मिठास बढ़ती है, मजबूत बनता है, विश्वास बढ़ता है, आपसी प्रेम भी बढ़ता है।
ये उपाय खास तौर पे मैं अपनी बहनों को इस वजह से बता रहा हूं कि आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में हर इंसान कमाने के पीछे भागता है, अपने परिवार को बेहतर चीजें देने के लिए भागता है, पर वहीं परिवार के साथ में समय बिताना भूल जाता है। और समय ना बिताने के कारण हर महिला की एक शिकायत रहती है कि मुझे सुनते नहीं हैं, मेरी बातें नहीं समझते हैं, हम कहीं बाहर घूमने नहीं जा पाते। अनेकों ऐसे कारण हैं और जिसके कारण प्यार धीरे-धीरे कम होता है, टकरार ज्यादा बढ़ती है। और ये छोटा सा उपाय करके, जिसमें कुछ पैसे आपके खर्च नहीं होने, पर इससे अगर आपका दाम्पत्य जीवन बेहतर हो सकता है तो आपका भाई यही कामना करेगा कि आपका जीवन बेहतर के लिए जरूर बदले। हमेशा की तरह प्रार्थना यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में ऐसे ही बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।